हेलो बेटा, देखिए बेटा, हम उपसर्ग और प्रत्यय वाला चैप्टर पढ़ चुके थे, है ना। आज हम उसकी एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है। तो आप भी अपनी बुक निकाल करके रखें और page number one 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 six निकालो, वन सिक्सटीन, ठीक है। देखिए इसमें फर्स्ट है कु कु ए औ उप दुर निर, उपसर्ग लगाकर दो दो शब्द लिखो, ठीक है। तो कु उपसर्ग लगा करके दो शब्द क्या बनेंगे बताओ? कुपुत्र, दूसरा कुसंग, ठीक है। उपसर्ग हमेशा कहाँ लगते हैं? आगे लगते हैं, ठीक। नेक्स्ट है देखिए, ए उपसर्ग लगा करके दो शब्द बनाने हैं। पहला है अचल, दूसरा क्या बन जाएगा? अधर्म। आप और भी दूसरे भी लिख सकते हो, जो मैंने लिखा है वो भी, वो आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो और अपनी मर्जी से भी दूसरा लिखना चाहो तो वो भी लिख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट देखिए औ, औ उपसर्ग लगा करके दो शब्द क्या बनेंगे? अव शेष, यहाँ पर देखो से, शेष जो शब्द है वो मूल मूल शब्द है, ठीक है। अब क्या हो गया? उपसर्ग हो गया। ऐसे ही अवगुण, गुण शब्द क्या है यहाँ पर? मूल शब्द है, और अव क्या हो गया यहाँ पर? उपसर्ग हो गया। ऐसे ही उप, उप का देखिए क्या क्या बनेगा? उपहार, उपवन, ठीक है। ये दो शब्द मैंने बना दिए हैं। दूर से कौन कौन से शब्द बनेंगे देखो, दुर्जन, अब यहाँ मूल शब्द क्या है? जन शब्द मूल है, और दूर यहाँ पर क्या है? उपसर्ग है। ये जो रे है ना ऊपर लगा हुआ है, ये रे का रेफ रूप है, ठीक है। इस ये स्वर रहित होता है। देखो यहाँ हलंत लगा हुआ है, हलंत का मीन्स क्या होता है? स्वर रहित। ऐसे ही दुर्गुण, यहाँ पर दुर क्या है? उपसर्ग है, और गुण क्या है? मूल शब्द है। ऐसे ही निर से शब्द बनाइए दो, निर्बल, ठीक है। तो निर, निर यहाँ पर क्या है? उपसर्ग है, और बल यहाँ पर मूल शब्द है। ऐसे ही निर्जन, ठीक है, तो निर यहाँ पर क्या हो गया? उपसर्ग हो गया, और जन यहाँ पर मूल शब्द हो गया। तो इस तरीके से दोनों दो दो शब्द मैंने यहाँ लिख दिए हैं, आप अपनी ये बुक में फिल कर लीजिएगा। नेक्स्ट है इक ता इया वाला तथा वान प्रत्यय लगाकर दो दो शब्द लिखो। अब देखो एक प्रत्यय लगा करके कौन से दो शब्द बन सकते हैं? प्राथमिक, दूसरा धार्मिक। अब इनमें देखो धार्मिक में क्या है? एक प्रत्यय है, और धर्म यहाँ पर क्या हो गया? मूल शब्द हो गया। ऐसे ही यहाँ पर प्रथम क्या हो गया? मूल शब्द हो गया, और एक क्या हो गया यहाँ पर? प्रत्यय हो गया, ठीक है। मधुरता, ऐसे ही ता प्रत्यय लगा करके हमने क्या बनाया? मधुर, मधुरता और सुंदरता। अब यहाँ देखिए मूल शब्द क्या हो गया इसके अंदर? मैंने यहाँ पर ये रोंग लिखा हुआ है, इसको ठीक कर लेना। यहाँ रे नहीं लिखा मैंने, ठीक है, यहाँ पर रे ऐड कर लेना। मधुरता और दूसरा क्या बन गया? सुंदरता, ठीक है। मधुर में मधुर क्या हो गया? मूल शब्द हो गया। ता क्या हो गया इसमें? उपसर्ग। ऐसे ही सुंदर में सुंदर मूल शब्द हो गया और ता उपसर्ग हो, सॉरी प्रत्यय हो गया, ठीक है। ऐसे ही देखो ए ई प्रत्यय लगा करके बेटी और पुत्री, यहाँ पर बेटी और पुत्री, तो यहाँ पर ई तो बेटा, बेटा में क्या लगा? मूल शब्द हो गया और इसमें पुत्र क्या हो गया? मूल शब्द हो गया, ठीक है। ऐसे ही ईया प्रत्यय लगा करके देखो, बढ़िया घटिया, तो बढ़िया में भड़ क्या हो गया? मूल शब्द हो गया और इसमें घट मूल शब्द हो गया, ईया प्रत्यय हो गया दोनों में। ऐसे ही दूध वाला सब्जी वाला, दूध और वाला क्या हो, दूध और सब्जी क्या हो गया? मूल शब्द हो गए और वाला क्या हो गया? इसमें प्रत्यय हो गया। ऐसे ही धनवान और पुत्रवान, इसमें धन मूल शब्द हो गया और इसमें पुत्र मूल शब्द हो गया और वान प्रत्यय है, ठीक है। नेक्स्ट है थर्ड एक्सरसाइज, देखिए नीचे लिखे शब्दों के मूल शब्द लिखो। हम हमें इनके मूल शब्द लिखने हैं। बताओ इसमें क्या होगा? अनपढ़, तो अन का तो कोई मीनिंग नहीं होता, पढ़ का मीनिंग होता है, तो पढ़ क्या है यहाँ पर? मूल शब्द है। ऐसे ही अवशेष, शेष शब्द क्या हो गया? शेष का मीन्स होता है बचा हुआ, ठीक है, तो शेष शब्द क्या हो गया? मूल हो गया, अब यहाँ पर उपसर्ग है। चमकीला, अब देखो इसमें इला प्रत्यय लगा हुआ है और चमक क्या है यहाँ पर? मूल शब्द हो गया। नेक्स्ट अवगुण, अवगुण में गुण शब्द क्या हो गया? मूल शब्द हो गया और अव क्या हो गया? ये उपसर्ग हो गया। संवाद, ठीक है, इसमें भी वाद शब्द क्या है? मूल शब्द है, ठीक है। और देखो कुपुत्र, कुपुत्र में पुत्र मूल शब्द हो गया। अधर्म, अधर्म में धर्म मूल शब्द हो गया, अ क्या हो गया? उपसर्ग हो गया। दुर्बल में बल मूल शब्द हो गया और दुर उपसर्ग हो गया। अज्ञान में ज्ञान मूल शब्द हो गया, विज्ञान में ज्ञान मूल शब्द हो गया। उपहार में हार मूल शब्द है और उप क्या उपसर्ग है। भूला में भूल मूल शब्द हो गया, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट एक्सरसाइज है, नीचे दिए नीचे लिखे शब्दों को पढ़ो तथा तालिका में शीर्षक के अनुसार लिखो। अब देखो यहाँ कुछ शब्द लिखे हुए हैं, इनको हमें अलग अलग करना है, मूल शब्द अलग करना है और प्रत्यय अलग करके लिखना है। देखिए इनमें प्रत्यय लगा हुआ है, इनमें पढ़, ठीक है, पढ़ाई में पढ़ मूल शब्द हो गया, आई प्रत्यय लग करके क्या बन गया? पढ़ाई बन गया। अब ऐसे ही सजावट में सज क्या है? मूल शब्द हो गया, आवट प्रत्यय लगा है और सजावट, ठीक है। अब देखिए इधर मधुर में क्या हो गया? मधुर में मधुर मूल शब्द हो गया, ता प्रत्यय लगा हुआ है, मधुरता मिलकर के क्या बन गया? मधुरता। ऐसे ही भड़, भड़िया में भड़ क्या हो गया? बढ़, बढ़ क्या हो गया इसमें?
बड़ मूल शब्द हो गया, या प्रत्यय है और बढ़िया, ठीक है। धार्मिक में धर्म मूल शब्द हो गया, एक प्रत्यय लगाया है इसमें, इसलिए क्या बन गया ये धार्मिक। रंगीला में रंग मूल शब्द हो गया, ईला प्रत्यय लगा हुआ है, रंगीला, ठीक है। इस तरीके से आप भी अपनी बुक में फिल कर लेना। नेक्स्ट है देखिए, निम्नलिखित शब्दों से मूल शब्द और उपसर्ग अलग करके लिखो। अब यहाँ तो हमने प्रत्यय अलग किया था, अब यहाँ पे हमें क्या करना है, उपसर्ग अलग करना है। देखिए उपहार, उपहार में उप उपसर्ग है और हार क्या है, मूल शब्द है। नेक्स्ट देखिए अनपढ़, अनपढ़ में अन उपसर्ग है और पढ़ क्या है, मूल शब्द हो गया। अधर्म में अ उपसर्ग हो गया और धर्म क्या हो गया, मूल शब्द हो गया। अतिरिक्त में अति उपसर्ग हो गया, रिक्त क्या हो गया, मूल शब्द हो गया। विदेश में वी उपसर्ग हो गया, देश क्या हो गया, यहाँ पर मूल शब्द हो गया। कुरूप में कु उपसर्ग है और रूप क्या है, मूल शब्द है। अनजान में अन उपसर्ग है और जान क्या है, मूल शब्द हो गया। अचल में अ उपसर्ग है और चल क्या हो गया, मूल शब्द हो गया। ठीक है बेटा, ये आप इस तरीके से इसको फिल कर लेना। नेक्स्ट इसके एमसीक्यू क्वेश्चन है, वो भी मैं आपको एक बार बता देती हूँ। देखिए, जो शब्दांश किसी मूल शब्द से पहले जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन लाते हैं उन्हें क्या कहते हैं, उपसर्ग कहते हैं। क्या कहते हैं उन्हें, उपसर्ग। जो शब्दांश किसी शब्द के अंत में, देखो पहले तो कौन से शब्द पहले क्या जुड़ते हैं, उपसर्ग जुड़ते हैं, और अंत में कौन जुड़ता है, प्रत्यय जुड़ते हैं। ठीक है, जो शब्दांश किसी शब्द के अंत में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन लाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, प्रत्यय कहते हैं। अब देखिए बल में उचित उपसर्ग होगा, बताओ क्या उपसर्ग है इसके अंदर सही, निर होगा, ए होगा, अप होगा या हीन, निर, निर्बल। ठीक है, अब देखो त्वय प्रत्यय के लिए उचित मूल शब्द है, लड़, लड़कत्व नहीं बैठ रहा, बच्चात्व ये नहीं, धनवत्व नहीं, मनुष्यत्व ठीक है, तो इसके इनका आंसर क्या होगा, मनुष्यत्व। कुरूप शब्द में कौन सा उपसर्ग प्रयोग हुआ है, देखिए कुरूप में रूप क्या है, मूल शब्द है तो कु उपसर्ग हो गया। ठीक है, अब यहाँ छोटे ऊ की मात्रा है तो छोटे ऊ की मात्रा है इधर भी। नेक्स्ट देखिए विज्ञान शब्द में कौन सा उपसर्ग प्रयोग हुआ है, वी उपसर्ग इसके अंदर प्रयोग में हुआ है क्योंकि ज्ञान क्या है, मूल शब्द हो गया। ऐसे ही नेक्स्ट देखिए ए उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, किसमें हुआ है, देखो यहाँ तो अब उपसर्ग है और यहाँ पर भी अव है। ठीक है, तो यहाँ पर ये सही आंसर है इसका, क्या है इसका आंसर सही, अचल। नेक्स्ट देखिए आहट, आहट है ये ना कि आवट है। ठीक है, आहट प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। सजावट, इसमें कौन सी आवाज आ रही है, आवट की, आवट की आवाज आ रही है। घबराहट, इसमें आ रही है आहट की आवाज। ठीक है, तो घबराहट शब्द में ही क्या है, आहट प्रत्यय है।
नेक्स्ट देखिए, धनवान शब्द में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? धन क्या है? इधर मूल शब्द हो गया और वान क्या हो गया? प्रत्यय हो गया, तो वान प्रत्यय लगा हुआ है इसके अंदर। नेक्स्ट देखिए, चतुराई शब्द में कौन सा प्रत्यय प्रयोग हुआ है? आई प्रत्यय, चतुर प्लस आई, चतुराई, ठीक है, आई प्रत्यय लगा हुआ है इसके अंदर। नेक्स्ट देखिए, चालक शब्द में कौन सा प्रत्यय प्रयोग हुआ है? चालक शब्द में कौन सा प्रत्यय प्रयोग हुआ है? अक प्रत्यय। कौन सा प्रत्यय? अक प्रत्यय। नेक्स्ट देखिए, भलाई शब्द में कौन सा प्रत्यय प्रयोग हुआ है? आई प्रत्यय। कौन सा प्रत्यय आएगा इसके अंदर? आई। इसका आंसर क्या होगा? आई। तो बेटा आज आज आपको क्या करना है, ये आप, आपको अपनी बुक में फिल करनी है, जो भी मैंने आज आपको एक्सरसाइज कराई है। तो हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। इसके क्वेश्चन आंसर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको करवा दूंगी, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.